कि क्या धर्ति खत्रे में है पृत्वित्विक तरब से आ रहा है विशालका ऐस्ट्रोईड नासा ने जारी किया अलच काफी लंबे समय्व से ऐस्ट्रोईड को प्रीत्विक के लिए खत्रा बताया जा रहा है कहा जाता है कि अगर कभी से टकराता हैं तो भायानक तबाहि मच सकती है कई बार एस्ट्रॉइट के परीथ्वी से टकराने की संभावना जदाए गई है लेकिन कभी ऐसा नहीं हुआ है हाला कि कहा जाता है कि एक प्रीथवी से टक्कर हुई थी जिसके बाद डानसौर हत्म हो गए थे अमेरिकी अंतरक्ष एजेंसी नासा ने एक बार फिर एस्ट्रॉइड को लेकर शेतामनी जारी की है नासा ने कहा कि करीब 720 विट का विशालका एस्ट्रॉइड तेजी से धर्ती की तरफ बढ़ रहा है यह विशालका एस्ट्रॉइड 15 सितंबर 2024 को प्रीथवी के बेहत करीब से कुछरा इस एस्ट्रॉइड की गती 25,000 मील प्रती घंटे है जो बेहत डरावने वाली है नासा ने बताया कि धर्ती से यह एस्ट्रॉइड कम से कम 6,20,000 मील की दूरी से कुछरेगा यह दूरी प्रीथवी और शान्त की दूरी का 2.6 गुना होगा यह दूरी भले ही बहुत जादा है लेकिन विज्ञानिक इसे लेकर चंतित है एस्ट्रॉइड का नाम 2024 आन है नासा और अंतराश्ट्र अंतरिक एजेंसियों ने कहा है कि इस एस्ट्रॉइड की प्रीथवी से टकराने की संभावना नहीं है लेकिन अंतरिक्ष एजेंसिया इस पर नजर रख रही है नासा की तरफ से कहा गया है कि ज़रान एस्ट्रॉइड थोड़ा भी रास्ता भटकता है तो यह खतरनाग साबित हो सक प्रीथवी से टकराने की संभावना नहीं होने के बाद भी नासा और अंतराश्य अंतरिक्ष एजेंसिया नजर रख रही हैं बतादे की नासा की नीर अर्थ औबजेक्ट आपडिरेशन प्रोग्राम ने इसका पता लगाया था इस प्रोग्राम का उदेश प्रीथवी के क हर गतिवीदी पर नजर रखी जा रही है वेगानिक इसके बारे में जरूरी जानकारी चुटा रही है फिलाल इस खबर में अभी के लिए इतना ही आपको मारा वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करकि आप जरूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना आप नीजनेशन अब वाटसेप पर खबरों के ताजा अपडेट के लिए नीजनेशन के इस क्यू आर कोड को स्कैन करें